आज आपके साथ चिली पनीर की रेसिपी शेयर करेंगे। चिली पनीर एक टेस्टी इंडो चाइनीज़ रेसिपी है। इसको अक्सर स्टार्टर में सर्व किया जाता है। अगर इसको फ्राइड राइस या फिर प्लेन राइस के साथ भी खाएँ तो मज़ा आ जाता है। तो चलिए इस रेसिपी को फटाफट बनाते हैं। आप मेरे साथ हैं Cook with Deepali में। चिली पनीर को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने 200 ग्राम paneer को ले लिया है। फिर इस paneer को इस तरह से छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेंगे। एक बोल में दो टेबल स्पून cornflour को ले लेते हैं। अब इसमें तीन टेबल स्पून maida को डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट हो तो उसको डाल दें, नहीं तो मैंने यहाँ पर सात आठ लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक के टुकड़े को छील कर कूट लिया है, फिर इसको इसमें डाल देंगे। अब इसमें चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, चौथाई छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर आधा छोटी चम्मच नमक को डाल दिया है। पहले इनको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इस मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक घोल बना लेते हैं। बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए, इस तरह से हमको बैटर रखना है। अब paneer के जो क्यूब्स हैं, इस घोल में डाल देते हैं। अब चम्मच से हल्के हाथों से paneer को इस तरह से घोल में कोट कर देते हैं। ये देखिए, paneer अच्छे से कोट हो चुका है। एक मोटे बेस वाले पैन में Oil को लेकर मीडियम फ्लेम पर गरम करके इसमें paneer के क्यूब्स को एक एक करके डाल देते हैं। जैसे हम यहाँ पर paneer को शैलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। जब मीडियम फ्लेम पर paneer एक तरफ से सिक जाए तब इन्हें पलट देते हैं और इसी तरह से दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। जब ये दूसरी तरफ से भी सिक जाए तब इनको हम बाहर निकाल लेंगे। पैन में इस समय तेल थोड़ा ज़्यादा है। इसी पैन में डेढ़ टेबल स्पून तेल को लेकर हाई फ्लेम पर गरम करके इसमें मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप करके डाल देते हैं। अब इसमें बचा हुआ अदरक और लहसुन को जो कूट कर रखा था इसमें डालकर चला लेंगे। कुछ सेकंड्स चलाने के बाद अब ये एक शिमला मिर्च को मैंने इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इसको इसमें डालकर एक टेबल स्पून spring onion को डाल देते हैं और फिर इसको चला लेंगे। डेढ़ मिनट तक इसी तरह से चलाते रहेंगे। शिमला मिर्च पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं करनी है, ये क्रंची रहनी चाहिए। अब इसमें एक टेबल स्पून soya sause, एक छोटी चम्मच रेड चिली सॉस, चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर को डालकर मिला लेते हैं। अब एक मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए मिला लेंगे। अब इसमें आधा कप पानी को डाल देते हैं। हम यहाँ पर ड्राई चिली पनीर बना रहे हैं। अगर आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी और बढ़ा लें। जब पानी में उबाल आ जाए तब एक टेबल स्पून cornflour को एक कटोरी में लेकर दो तीन टेबल स्पून पानी को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे पैन में डालकर चला लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और मिक्स कर लेंगे। नमक हमें हल्का डालना है क्योंकि soya sause, चिली सॉस में पहले से ही नमक होता है।
जैसे ही फिर से इसमें बॉईल आ जाए, इसमें paneer को डालकर मिला लेते हैं। जब paneer को अच्छे से मिला लें, तब इसमें एक छोटी चम्मच Vinegar को डालकर मिक्स कर लेते हैं। Vinegar डालने से टैंगी फ्लेवर आता है। अब गैस को बंद कर देते हैं और चलिए इसको निकाल भी लेते हैं। ये लीजिए, Dry Chilli Paneer तैयार है। इसे ऊपर से spring onion से गार्निश कर देते हैं। इसे आप चाहें तो फ्राइड राइस से खाइए या फिर जिससे भी आपका मन करे उसके साथ खाइए, या फिर इसको ऐसे ही खाइए। हर तरह से खाने में टेस्टी लगेगी।